Hello friends, कैसे हैं आप लोग? पूरी उम्मीद करता हूं आप सभी बढ़िया से होंगे। फ्रेंड्स, आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे OPEN INTEREST ANALYSIS की। आज हम यहां पर OPEN INTEREST को एनालाइज करना सीखेंगे। देखिए, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूं कि you are familiar with options, यानी आप Options को जानते हैं कि Options क्या होते हैं, Options में ट्रेडिंग किस तरीके से की जाती है और option chain को कैसे देखा जाता है। इससे पहले भी मैं OPEN INTEREST के ऊपर दो वीडियोस बना चुका हूं। पहले वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि OPEN INTEREST और वॉल्यूम क्या होता है और दोनों में डिफरेंसेस क्या होते हैं। सेकंड वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि option chain में OPEN INTEREST को देखते हुए आप कैसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस का पता लगा सकते हैं किसी भी stock का या Index का। तो आज जो हम यहाँ पर OPEN INTEREST ANALYSIS की बात कर रहे हैं, इससे हमें क्या सीखने को मिलेगा, what can we learn, ये हमारे लिए option trading में किस प्रकार से बेनिफिशियल हो सकता है। देखिए, इससे हमें ये पता लग सकता है कि जो ऑप्शन ट्रेडर है वो किस साइड में पोजीशंस बना रहे हैं, यानी वो लॉन्ग पोजीशन बना रहे हैं या short पोजीशन बना रहे हैं, या उन्होंने जो पहले लॉन्ग अपनी पोजीशंस बना रखी थी, फिर वो चाहे कॉल में हो या पुट में हो, उसे क्या वो स्क्वायर ऑफ कर रहे हैं, उसे अनवाइंडिंग कहा जाता है। और अगर उन्होंने अपनी पहले कोई पोजीशंस को राइट किया हुआ था, यानी पहले उन्होंने Options को सेल किया हुआ था, तो क्या उसे कवर कर रहे हैं। इन्हीं चीजों का हमें OPEN INTEREST ANALYSIS से पता लग सकता है, जो हमें option trading में हेल्पफुल हो सकता है। तो इसे हम एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। देखिए, ये आरकॉम का stock है और ये आरकॉम की option chain है। देखिए, अगर आपको ये नहीं पता कि ये OPEN INTEREST क्या होता है और वॉल्यूम क्या होता है, तो इसके ऊपर मैं पहले एक वीडियो बना चुका हूं, आप प्लीज वो वीडियो देख लें सो दैट आपको ये OPEN INTEREST और वॉल्यूम समझ में आ जाए। इसी तरीके से अगर आपने ये देखना है कि option chain में सबसे ज्यादा OPEN INTEREST कहां पर बना हुआ है, कौन सी strike price पे बना हुआ है, और वहां से अगर आप stock या किसी Index की सपोर्ट या रेजिस्टेंस चेक करना चाहते हैं या उसकी कोई ट्रेडिंग रेंज चेक करना चाहते हैं, तो इसके ऊपर भी मैं पहले वीडियो बना चुका हूं, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। यहाँ पर हम स्पेसिफिकली बात करेंगे कि किसी पर्टिकुलर strike price में, यानी हर इंडिविजुअल strike price में जो ऑप्शंस ट्रेडर है वो किस तरीके की पोजीशंस बना रहे हैं, वो हमें OPEN INTEREST ANALYSIS करके पता लग सकता है। लेकिन वो सिर्फ हमें OPEN INTEREST से पता नहीं लगेगा। हमें ये चेक करने के लिए कि जो ऑप्शन ट्रेडर है वो किस तरीके की पोजीशन बना रहे हैं, उसके लिए हमें जो ये चेंज इन OPEN INTEREST वाला कॉलम है इसको प्लस ये जो Options के प्रीमियम में जो चेंज आया है, इन दोनों को एक साथ स्टडी करना पड़ेगा, तब हमें यह पता लगेगा कि किसी पर्टिकुलर जो strike price है किसी stock की या Index की, उसमें जो ऑप्शन ट्रेडर है वो किस तरीके की पोजीशंस बना रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए एक आरकॉम की जो थर्टी रुपीज वाली strike price है पुट वाली साइड में, यहाँ पर देखिए ये जो चेंज इन OPEN INTEREST वाला कॉलम है, यहाँ पर इस strike price के सामने चेंज इन OPEN INTEREST कितना हुआ है, twenty one lakh seventy thousand, यानी ये बढ़कर आया है, इंक्रीज हुआ है, ये पॉजिटिव फिगर है। लेकिन इसके सामने ये जो चेंज इन प्रीमियम है, यानी नेट चेंज जो प्रीमियम में है वो नेगेटिव में है। इसका मतलब हम यहाँ से ये आइडिया निकाल सकते हैं या इंटरप्रेट कर सकते हैं कि यहाँ पर जो ऑप्शन ट्रेडर हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने थर्टी वाली जो strike price है आरकॉम की उसको शॉर्ट किया है या राइट किया है, या यहाँ पर उन्होंने शॉर्ट सेलिंग की है। जब भी किसी strike price के सामने चेंज इन OPEN INTEREST में फिगर जो है वो पॉजिटिव में आए, बढ़कर आए और उसके सामने जो प्रीमियम है वो डिक्रीज होकर आए, तो इससे हम ये इंटरप्रेट करते हैं कि जो ऑप्शन ट्रेडर हैं उन्होंने फ्रेश शॉर्ट्स क्रिएट किए हैं, यानी उन्होंने फ्रेश राइटिंग की है या उन्होंने फ्रेश शॉर्ट सेलिंग की है। अब अगर यही सिनेरियो यानी change in open interest increase होकर आया है और प्रीमियम डिक्रीज होकर आया है, यही केस अगर कॉल वाली साइड में होता तो भी हमारी इंटरप्रिटेशन सेम रहेगी, इससे इंटरप्रिटेशन में कोई भी चेंज नहीं आएगा। अब यही जो थर्टी रुपीज की strike price है इसको आप इधर कॉल वाली साइड में देखें, यहाँ पर ये जो चेंज इन OPEN INTEREST वाला कॉलम है, यहाँ पर फिगर जो है वो नेगेटिव में आई है, यानी चेंज OPEN INTEREST जो है वो डिक्रीज हुआ है। और ये कितने शेयरों से डिक्रीज हुआ है, ये डिक्रीज हुआ है seventy nine lakh eighty thousand shares decrease हुए हैं। लेकिन इसके सामने जो प्रीमियम है कॉल का वो इंक्रीज हुआ है, वन पॉइंट फोर जीरो का प्रीमियम इंक्रीज हुआ है। तो इससे आप क्या इंटरप्रेट करेंगे, इससे आप ये इंटरप्रेट करेंगे कि जो ऑप्शन ट्रेडर इस थर्टी रुपीज की strike price की कॉल को शॉर्ट सेल करके चल रहे थे, यानी जो राइटिंग कर कर चल रहे थे, उन्होंने इसे कवर किया है या उन्होंने अपने शॉर्ट्स को कवर किया है, क्योंकि वो ये मान के चल रहे थे कि जो ये एक्सपायरी होने वाली थी दिसंबर की, उसमें जो आरकॉम का stock है वो थर्टी रुपीज से ऊपर नहीं जाएगा। लेकिन जैसे आपको पता है कि आरकॉम में बहुत बड़ी मूवमेंट आई है पिछले दो दिनों में, तो यहाँ पर जो शॉर्ट सेलिंग की गई थी, जो पहले शॉर्ट्स करके चल रहे थे ऑप्शन ट्रेडर, उन्होंने अपनी पोजीशंस को कवर किया है। तो कहने का मतलब ये है कि जब भी चेंज इन OPEN INTEREST में फिगर जो है वो नेगेटिव में आए और उसके सामने जो प्रीमियम है वो पॉजिटिव में आए, यानी इंक्रीज होकर आए, फिर वो फर्क नहीं पड़ता कि वो कॉल का है या पुट का है। तो उससे आप यही आइडिया ले सकते हैं कि जिन्होंने उस strike price को शॉर्ट किया हुआ था या राइट किया हुआ था, उन्होंने अपनी पोजीशन को क्लोज किया है या, या अपने जो शॉर्ट्स का है उसको कवर किया है। इसे शॉर्ट कवरिंग बोला जाता है।
अब ये देखिए, ये जेपी एसोसिएट्स का शेयर है, ये उसकी option chain है। यहाँ पर इसकी ये strike price देखिए 22.50 वाली कॉल साइड में देखिए इसको, यहाँ पर इसके सामने जो इसका OPEN INTEREST चेंज आया है वो इंक्रीज हुआ है, यानी यहाँ पर ये पॉजिटिव फिगर है, फाइव लाख फोर्टी फोर थाउजेंड से OPEN INTEREST इंक्रीज हुआ है। और साथ ही क्या हुआ, इसकी ये जो 22.5 वाली जो कॉल है इसका प्रीमियम भी इंक्रीज हुआ है। तो इससे हमें क्या पता लगता है, इससे हमें ये पता लगता है कि जब दोनों ही फिगर्स पॉजिटिव में आए, चेंज इन OPEN INTEREST भी पॉजिटिव में आ जाए और उसके साथ प्रीमियम भी बढ़कर आ जाए, फिर वो कॉल का हो या पुट का, उससे फर्क नहीं पड़ता। तो इससे हमें यही पता लगता है कि जो Options ट्रेडर हैं उन्होंने फ्रेश लॉन्ग्स क्रिएट किए हैं, यानी उन्होंने उस पर्टिकुलर strike price को फर्दर बाय किया है। अब ये जो option chain है ये Banknifty की option chain है, इसकी ये जो strike price है 26,200 यानी 26,200 वाली, इसको कॉल साइड में देखिए यहाँ पर इसका जो OPEN INTEREST में चेंज आया है वो डिक्रीज हुआ है, नेगेटिव फिगर है ये, 31,720 शेयरों से ये डिक्रीज हुआ है। इसके साथ क्या हुआ, इसका जो कॉल का प्रीमियम है वो भी डिक्रीज हुआ है। जब आपको ऐसी, ऐसा केस कॉल साइड या पुट साइड में मिले तो आप इसे इस तरीके से इंटरप्रेट करेंगे कि जो Options ट्रेडर हैं जिन्होंने उस पर्टिकुलर strike price में long positions बनाई हुई थी या बाय कर कर चल रहे थे, उन्होंने प्रॉफिट बुक कर लिया है या उन्होंने अपने जो लॉन्ग थे उसको स्क्वायर ऑफ कर लिया है, इसे लॉन्ग अनवाइंडिंग कहा जाता है। इसी तरीके से यहाँ पर देखिए ये जो 24,700 वाली जो strike price है पुट वाली साइड में, यहाँ पर देखिए change in OPEN INTEREST negative में आया है, डिक्रीज हुआ है और इसके साथ जो पुट का प्रीमियम है वो भी डिक्रीज हुआ है। तो इससे अभी हमने सीखा या ये हमने इंटरप्रेट किया कि जो long positions यहाँ पे बना रखी थी उन्होंने अपनी जो long positions को अनवाइंड किया है या स्क्वायर ऑफ किया है। तो चलिए जो भी अभी तक हमने सीखा है उसे समराइज कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर है Options प्राइस, ये है चेंज इन OPEN INTEREST और ये है इसकी इंटरप्रिटेशन। जब भी Options का जो प्रीमियम है वो बढ़कर आए और उसके साथ उसका जो चेंज इन OPEN INTEREST है वो भी बढ़कर आए यानी इंक्रीज होकर आए, तो उससे आप क्या इंटरप्रेट करेंगे, उससे आप ये इंटरप्रेट करेंगे कि जो Options ट्रेडर हैं वो उस पर्टिकुलर strike price में, फिर वो चाहे कॉल में हो या पुट में, वहां पर वो फ्रेश लॉन्ग्स क्रिएट कर रहे हैं, यानी उस कॉल या पुट को वो बाय कर कर चल रहे हैं। इसी तरीके से जब Options का प्राइस इंक्रीज होकर आए लेकिन उसके सामने जो OPEN INTEREST है वो डिक्रीज होकर आए, तो उसे आप क्या इंटरप्रेट करेंगे, उसे आप ये इंटरप्रेट करेंगे कि जो राइटर्स हैं जिन्होंने जो पहले short positions बना रखी थी उस पर्टिकुलर strike price में उन्होंने यहाँ पर अपने जो शॉर्ट्स है उसको कवर किया है, इसे शॉर्ट कवरिंग बोला जाता है।
इसी तरीके से जब Options का जो प्रीमियम है वो डिक्रीज होकर आए और उसके साथ जो OPEN INTEREST है वो भी डिक्रीज होकर आए, तो इससे आप ये आइडिया लगाएंगे या ये इंटरप्रेट करेंगे कि जो लॉन्ग ट्रेडर थे जिन्होंने Options को लॉन्ग किया हुआ था या बाय किया हुआ था, उन्होंने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया है या उन्होंने जो अपनी लॉन्ग वाली पोजीशन थी उसको स्क्वायर ऑफ कर लिया है, इसे लॉन्ग अनवाइंडिंग बोला जाता है। इसी तरीके से जब Options का प्रीमियम डिक्रीज होकर आए बट जो OPEN INTEREST है वो इंक्रीज होकर आए, तो इसे आप क्या इंटरप्रेट करेंगे? इससे आप ये इंटरप्रेट करेंगे कि जो ऑप्शन ट्रेडर हैं उन्होंने उस पर्टिकुलर strike price को फर्दर शॉर्ट किया है या उसमें शॉर्ट सेलिंग की है। तो अब मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और अगर आप एक नए व्यूअर हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, सो that मैं आगे से आने वाले मेरे वीडियोस के बारे में भी आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks a lot for watching, keep supporting me. अगले वीडियो में मिलूंगा, बाय बाय।